दिखकेते तो यहां पर पूरा खंडर था, दीरे दीरे एक एक इंटा मट्टी जोड जोड करके यह इस तिल पर आपाया है आज भी बारिस का पानी आता लेकिन मेट्रों के बज़े से जो हम जो इसका कोई बिकास नहीं कर पा रहा है बारिस आती है उस समय पर इसकूल बंद हो जाता है बागी जो है फिर हम चलाते रहते हैं यह दिल्ली है मर्याँ गिर्के उठता हर बाहाँ मेरा नाम राजस्टुमा सर्मा है यह इसकूल चलाने का कभी भी मेरा मैथर्ड नहीं था कि में इसकूल चलांगा वबेश्ट में लेकिन सन 2006 में यमना बैंक मेट्रो इट्रेशन पर गूमने कया था तो उस समय वहाँ पर मेरे को दो बच्चे गरीब इस्तर के मिले जिनके पैर में ना जूता था ना चपल दे और शरीर पर कपड़ा था उनको देखकर के कुछ लगा कि हमें इनके साथ में कुछ करना चाहिए तो इनको एसी कोई चीज दी जाए जो कि इनके जिंदिगी में काम आए तो उसके लिए एजुकेशन से बढ़कर के कोई चीज नहीं है मैंने अपनी जिंदिगी में इतने काम करने के बात में यह मालूम पढ़ा है कि बास्ता में एजुकेशन एक एहम चीज है बच्चे को मिल जाती है तो उसको ना उसके ममी ले पाती है ना पापा ले पाते हैं और ना कोई छीन सकता है जितना उसको यूज करो को उतना ही वो किलो मीटर के जाकर के पूरी पढ़ाई जोगा नहीं कर सका बीच में एक साल पढ़ने के बाद में कॉलेज को ने छोड़ दिया क्योंकि रोज 30 रुपीस जोग लगते थे तीस रुपे हमारे घरवालों पर भी नहीं होते थे तो मेरे को अजब भी अकेला आज बैठ जाता हूँ आज भी वो कमी मेरे को मैसूस हो रही है चुकर परिबार के साथ में रह करके मैं उस चीज को पकड नहीं पा रहा हूँ कि जो पढ़ाई छूट गई है साथ होती कई इंजिनियर बना होता या क्या होता फिर अपने को यह समझा लेता हूँ कि इंजिनियर बन जाता तो इस चेत्र में मैं काम भी नहीं करता हूँ यह काम मेरे को बहुत मुसीबत का लगता मैं जुकी जोपड़ी के बच्चों को ही खाली पढ़ाता हूँ इनके माबाब रिक्सा चालक, खेती मजदूरी करने वाले, कबाडा वीनने वाले उन्हीं के बच्चे हैं उन्हीं को पढ़ाता हूँ क्लोनी के बच्चों को में नहीं पढ़ाता हूँ प्लास्टिक की चदर की करना में च्छत होती है जब बारिस आती है उसको तान लेते हैं बारिस बंद हो जाती हो उतार के रख लेते हैं गर्मी पड़ती है तो पेड़ों के नीचे जैसे तरीके से करना जौबड़ी बना रखी उसमें काम करते हैं कि दिखते तो यह पर पूरा खंडर था दीरे दीरे एक एक इंटा मटी जोड जोड करके यह इस तिल पर आपाया है आज भी बारिस का पानी आता लेकिन मेट्रों के बज़े से जो हम जो इसका कोई बिकास नहीं कर पा रहा है बारिस आती है उस समय पर श्कूल बंद हो जाता भाजा जोगता कि चलाते हैं कि मैं तो यह कह रहा हूं कि जो स्टोरी लोग देख रहें जादा नहीं हो सगे अपने परिभार के निजदी की कोई घरी इसतर के बच्चे रह रहे हों तो उनको उठाने की कोशिज करें कि और उनको सपोर्ड करें जितना हो से उतना क्योंकि गरीब लोगां तक सिच्छा इसी लिए नहीं पहुच पाती है कि वो इसके काविल नहीं हो पाता है और उसका खर्चा नहीं उट पाता है। बहुत से बच्चे जो भी इस देश में निकल के आ रहे हैं वो गरीबी इस तर से पढ़ाई लिखाई करके आज उपर उठकर आ रहे हैं और वो ही सिच्छा के महत को समझते हैं। तो मैं अपना बच्चों के साथ ही मिलकरके जो पढ़ाई है उसको जो है और ताजा कर रहा हूं और मेरी पढ़ाई छुटी तो मैं चाहता हूं कि कोई बच्चा मेरे हाला से गुजर करके पढ़ाई को ना छोड़ पाये।। यही इसे कानी के पीछे जोगाना में सारांस्ता है